Hello friends, welcome back to my video. आज का वीडियो हम लोग पढ़ने वाले हैं मुगल पेंटिंग के जो बचे हुए दो miniature painting थे उसके बारे में। तो वीडियो को एंड तक जरूरी ही देखिएगा, वीडियो शॉर्ट ही होगा, आप लोग को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा। ईजी और डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन हम लोग करेंगे जिससे कि आपको मार्क्स भी अच्छे मिलेंगे और आपको बहुत ज़्यादा भी लिखना नहीं पड़ेगा, बिल्कुल टू द पॉइंट लिखना होगा जिससे कि आपका मार्क्स मिल जाए। 2021 बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए ये स्पेशली वीडियोज़ है according to the reduced syllabus, इसलिए इसमें कोई कंफ्यूजन मत रखिएगा। जितना मैं पढ़ा रहा हूँ आपको वीडियोज़ में उतना ही आपका सिलेबस है। हालांकि मैंने सिलेबस का भी वीडियो बना के अपलोड कर दिया है, उसे भी आप देख सकते हो। तो बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर बताइए कि ये सफिशिएंट है या फिर नहीं, या फिर मुझे और भी कुछ पढ़ना होगा, या फिर बहुत सारे ऐसे कमेंट्स थे मेरे सिलेबस वाले वीडियोज़ पे। तो मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहता हूँ जो वीडियो देख रहे हैं स्टूडेंट्स कि आप लोग जितने भी वीडियोज़ मैं अपलोड करता हूँ उनको आप लोग अच्छे से देख लोगे ना तो आपको बुक भी पकड़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी और नोट्स ले लोगे अच्छे से और उसको देख के याद कर लोगे। तो अदरवाइज़ अगर आप वीडियो को सही ढंग से नहीं देखोगे, फास्ट करके देखोगे तो आपको समझ में भी जल्दी नहीं आएगा एंड फिर आपको प्रॉब्लम हो सकती है थोड़ा, ठीक है ना। तो वीडियो को अच्छे से देखना है, बिल्कुल कॉन्सेंट्रेट करके देखना है, नोट्स से पढ़ना है। नोट्स में instagram पे दे दूंगा आपको, मैसेज कर देना आप मुझे, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है। एंड आप लोगों को टेंशन फाइन आर्ट की बिल्कुल भी नहीं लेना अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हो तो। चलिए हम लोग आज का जो टॉपिक है उसको देख लेते हैं। उससे पहले कंटेंट्स में फिर बता दे बता देना चाहता हूँ कि राजस्थानी पेंटिंग कवर हो चुका है, पहाड़ी भी कवर हो चुका है और आज ये वीडियो जो है इसमें मुगल भी हमारा कवर हो जाएगा, जो बचा हुआ दो miniature painting था उसका। और सिलेबस भी बहुत बच्चे पूछ रहे थे कब तक कंप्लीट होगा, तो देखिए स्टूडेंट सिलेबस में दिसंबर एंड तक चाहूँगा कि कंप्लीट कर दूँ। अगर दिसंबर एंड तक नहीं होगा तो मैक्स टू मैक्स दो या तीन वीडियोज़ ही बचे होंगे जो जनवरी के फर्स्ट वीक तक तो हो ही जाएंगे, तो इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। वैसे ज़्यादातर चांस है कि दिसंबर तक मैं एंड कर दूंगा, बिकॉज अभी मैं रोज़ ही वीडियो डाल रहा हूँ आप लोग के सिलेबस के लिए। अदरवाइज़ क्योंकि मुझे भी पढ़ाई करना होता है तो मैं फिर भी आप लोगों को कमिटमेंट कर दिया हूँ, तो मैं अब डेली वीडियोज़ डाल रहा हूँ पेंटिंग का, तो आप लोग जरूर देखिए। व्यूज़ आप लोग के नहीं आते हैं, आप लोग एक वीडियोज़ तो बहुत ज़्यादा देख लेते हो, फिर बचे हुए जो वीडियोज़ हैं उन लोगों को आप नहीं देखते हो, उसको भी आप फॉलो करके देखते रहो, तभी तो आपको अच्छे से प्रिपरेशन के लिए आप एग्जाम तक तैयार हो जाओगे। ओके, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं without any time wasting. Kabir and Raidas जो है ये पेंटिंग है, इसके आर्टिस्ट हैं उस्ताद फ़करुल्लाह खान। एक बात यहाँ पे मैं कहना चाहता हूँ कि ये जो आर्टिस्ट के नेम होते हैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग होते हैं, मुझे भी याद करने में थोड़ा टाइम लग गया था, मैंने इसे दो तीन बार रटा था, दो तीन ही दिन का टाइम था फिर भी मैंने रट लिया था दो तीन दिन में ही, बट थोड़ा कंफ्यूजिंग होता है। तो इसमें आप लोग बहुत ही ध्यान रखिएगा कि इसमें चांस ज़्यादा होता है मिस्टेक करने का, क्योंकि प्रैक्टिकल में भी आर्टिस्ट के नाम पूछे जाते हैं भाईवा वगैरह में, तो बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, उस्ताद फ़कीरुल्लाह खान के बदले उस्ताद मंसूर बोल देंगे, वो मतलब ऐसे मिक्सअप हो जाता है। और क्योंकि नेम भी तो बहुत ही ज़्यादा टेढ़े मेढ़े नेम सब है, और पेंटिंग भी बहुत ज़्यादा हो गई है, सबको देखा जाए सब मिला के टोटल होल सिलेबस का, तो थोड़ा ये कंफ्यूजिंग हो जाता है। इसलिए मैं आपसे कहूँगा कि देखिए अभी से ही आप लोग को पूरा नाम भी याद करते चलना है। हालांकि मैं सोच रहा हूँ कि इस पर एक डिटेल्ड वीडियो बना दूँ जिसमें सारे आर्टिस्ट का नाम उसके पेंटिंग के साथ और उस किस स्कूल का वो पेंटिंग है उसका एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा, पाँच से छः मिनट का होगा, जो प्रैक्टिकल के लिए बहुत काम आएगा और एग्जाम में एमसीक्यू के लिए काम ज़्यादा आएगा वो। तो उसका भी मैं वीडियो बना दूंगा पूरा जितना सिलेबस आ रहा है इस बार उसके हिसाब से। तो चलिए हम लोग इस वापस से टॉपिक पे आते हैं। पीरियड क्या है, 1640 एडी में ये पेंटिंग बनी थी Kabir एंड रैदास की उस्ताद फ़करुल्लाह खान के द्वारा। स्कूल कौन सा है, शाहजहां स्कूल में ये पेंटिंग बनी थी। मीडियम क्या है, tempera water colour on paper, जो कि अभी तक के सारे पेंटिंग में ही यही है, tempera water colour on paper था। सब्जेक्ट मैटर देख लेते हैं इस पेंटिंग का क्या थीम है। तो सबसे पहले पेंटिंग ये है हॉरिजॉन्टल पेंटिंग, ये बात याद रखना है। पिछले वीडियो में भी मैंने बोला था, अब भी बोल रहा हूँ कि कौन सा पेंटिंग हॉरिजॉन्टल है कौन सा वर्टिकल है वो याद रखना होगा आपको। अब जिस पेंटिंग में दिया ही नहीं है कि वर्टिकल है या फिर हॉरिजॉन्टल है उसका कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, लेकिन जिस पेंटिंग में दिया है कि ये हॉरिजॉन्टल है या फिर वर्टिकल है उसको याद रखना होगा, वाइवा में पूछा जाता है ये। तो ये हॉरिजॉन्टल पेंटिंग है। The Sant Kabir is in meditating mood while weaving a garment on his loom and Sant Ravidas in the same mood is seen sitting close to him. इसका ये थीम है कि संत Kabir जो है वो मेडिटेटिंग मूड में, मतलब मेडिटेशन के मूड में है, उसके पोस्चर में है और वीव कर रहे हैं, गारमेंट जो होता है उसको बुन रहे हैं वो अपने लूम से। एंड संत रविदास जो है उन्हीं के बगल में सेम मूड में बैठे हुए हैं उनके क्लोज, ठीक है ना। कंपोजिशन क्या है इस पेंटिंग का, fine thin and thick lines in blue and brown colours are used for painting while light brown shades are used for making border. Border वगैरह के लिए लाइट ब्राउन और शेड्स का इस्तेमाल किया गया है और थिन एंड थिक लाइंस का इस्तेमाल किया गया है ब्लू एंड ब्राउन कलर में पेंटिंग के लिए। ओके, तो इस पेंटिंग को पॉइंट ऑफ अप्रिसिएशन भी आप लोग को याद करना होगा, अगर आप याद कर लो बहुत ही बेहतर होगा क्योंकि ये आपको लिखना ज़रूरी हो जाता है, इसमें पूछ भी दिया जाता है इसका। Simple and peaceful life of Indian villages are shown. ये पेंटिंग में क्या अप्रिशिएट कर रहे हो आप, क्या अप्रिसिएशन हो रहा है इस पेंटिंग से, तो क्योंकि इस पेंटिंग से सिंपल और peaceful life of Indian village जो है वो दिखाया जा रहा है। सिंपल और पीसफुल लाइफ जो विलेज होता है इंडियन विलेजेस में, वैसा सीन डिपिक्ट हो रहा है इसमें से। Sant Kabir is in weaving work shows that work is worship. और संत Kabir जो है वो कोई चीज़ को बुन रहे हैं मेडिटेशन के साथ ही साथ, तो इससे ये समझा जाता है, इससे ये हमें ज्ञान मिलता है कि वर्क इज वर्शिप, जो आप काम कर रहे हो वही आपकी वर्शिप है, ठीक है ना। Colours are also very attractive, और कलर जो यूज़ किया गया है पेंटिंग में वो भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है, इसको भी हम लोग अप्रिशिएट कर सकते हैं, ठीक है। अब इस पेंटिंग का हम लोग को पिक्चर देखना है। पिक्चर बहुत ही ज़्यादा मतलब क्या बोलूँ आपको, रिसर्चफुल होता है, तभी ओरिजिनल पेंटिंग मिलता है ओरिजिनल आर्टिस्ट का। तो यहाँ पे आपको पेंटिंग साफ साफ दिख रहा होगा, बिल्कुल एकदम ओरिजिनल पेंटिंग है ये। तो यहाँ पे संत जो है Kabir है जो कि कुछ देख सकते हो यहाँ पे कुछ वीव कर रहे हैं, बुन रहे हैं ये, और यहाँ पे रैदास है उसी पोस्चर में बैठे हुए हैं। ओके, तो ये पेंटिंग हो गया, आपको इसको अच्छे से देख लो। पेंटिंग देखने से कुछ ज़्यादा ही दिमाग में बैठ जाता है, याद रह जाता है, ठीक है। तो अब हम लोग नेक्स्ट जो है हमारा पेंटिंग है उसको पढ़ने जा रहे हैं। Marriage procession of Dara Singh, Dara Shikoh की बारात बोलो, मतलब बुक में दो टाइप का लिखा हुआ है। एक तो लिखा हुआ है आपको marriage procession of Dara Singh या फिर दारा शिकोह भी कई जगह लिखा हुआ है, इसलिए मैंने दोनों को ही मेंशन कर दिया है, या फिर दारा शिकोह की बारात इस टाइप से भी आ जाएगा, तो दोनों सेम ही है आपको, ठीक है। तो इसके आर्टिस्ट है हाजी मदानी, ये 1750 एडी में बना है। स्कूल कौन सा है? गुड मुगल। ओके, मीडियम इसका है tempera water colour on paper, और सब्जेक्ट मैटर जो है इस पेंटिंग का वो हॉरिजॉन्टल पेंटिंग है, याद रखिएगा हॉरिजॉन्टल पेंटिंग है, दारा शिकोह की बारात या फिर marriage procession of Dara Singh, जो भी बोलो आप लोग, तो ये हॉरिजॉन्टल पेंटिंग है। An alert Dara Shikoh riding on a decorated horse with father on another decorated horse just behind him is accompanied by royal people on horses and foot while proceeding towards bride house. क्योंकि दारा शिकोह की बारात है, पेंटिंग के नाम से ही पता चल रहा है कि कुछ बारात टाइप का सीन होगा यहाँ पे। तो दारा शिकोह जो है वो बिल्कुल अलर्ट है, अलर्ट मोड में है, चौकन्ने मोड में है और राइड कर रहे हैं घोड़े पे सवार होके, मतलब घोड़ा बिल्कुल सजाया हुआ है, खुद भी वो सजे हुए हैं और घोड़े से राइड करते हुए उनके फादर भी जो है वो भी घोड़ा पे बैठे हुए हैं और उनके पीछे पीछे चल रहे हैं, मतलब राइड कर रहे हैं घोड़े को। और ये लोग बहुत सारे लोगों के साथ, मतलब बारात के साथ जा रहे हैं, दुल्हन के घर जा रहे हैं। ओके, तो in painting the baraat marriage procession is seen by is seen received by large joyful gathering of men and women. और इस बारात में आपको बहुत सारे मेन एंड वुमेन्स भी दिखेंगे और बहुत ही सब जॉयफुल मूड में होंगे, ठीक है ना, गैदर्ड होंगे, इकट्ठे होंगे सब। ऑल द फिगर आर एक चश्म, जितने भी फिगर हैं इस पेंटिंग में दिखाए गए वो एक चश्म है, एक आंख वाले पेंटिंग होंगे यहाँ पे। कंपोजिशन इस पेंटिंग का देख लेते हैं। Thin and thick lines are beautifully used, बहुत ही अच्छे ढंग से ब्यूटीफुली तरीके से थिन और थिक लाइन का इस्तेमाल किया गया है पेंटिंग को करने में। White, red, green, maroon, turquoise with a touch of greyish black colour are used. तो इतने सारे डिफरेंट डिफरेंट कलर्स जो हैं वो भी यूज किए गए हैं। Gold colour is also use from matter of important border is well decorated. Gold colour का भी इस्तेमाल किया गया, बॉर्डर वगैरह भी अच्छे से डेकोरेट किया गया है। ये जो नेम वगैरह होता है ये बहुत ही मुश्किल हो जाता है याद करना, बिकॉज पेंटिंग तो बहुत सारे हैं और यहाँ पे कलर कंपोजिशन में गोल्ड, येलो, ग्रीन, ब्लू ये सब कलर मुश्किल होता है याद करना। बट आपको जैसे ही आप वीडियो देख रहे हो तो यहाँ पे आपको समझ में आ रहा है कि भाई दारा शिकोह की बारात है तो इसमें गोल्ड कलर का इस्तेमाल होगा बारात में कुछ, ठीक है ना। फिर ग्रीन, मैरून, ये सब आपको थोड़ा वीडियो देखते टाइम ही आपके दिमाग में चला जाएगा, तो आपको कन्फ्यूज़न नहीं होगा अगर आप पहले से ही देख ही रहोगे। लेकिन स्टार्टिंग में बता रहा हूँ कि स्टार्टिंग में अगर आप जैसे, जैसे कि यहाँ पे मैं पेंटिंग आपको दिखा दिया, पेंटिंग आपको मोबाइल को रोटेट करना पड़ेगा थोड़ा, तब देखो, क्योंकि पेंटिंग फुल जो नहीं आ पा रहा था इस मोड में, सिंपली हॉरिजॉन्टली, इसलिए वर्टिकल मोड में मैंने करके दिखाया है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप फ़ोन को थोड़ा टिल्ट करके देख लो, यहाँ पे जो है ये देख सकते हो घोड़े से दारा शिकोह है, उसके पीछे फादर हैं। अब यहाँ बाराती सब है, बहुत सारे दिख रहे होंगे, मेन वुमेन सब लोग हैं, ठीक है ना। बहुत ज़्यादा यहाँ पे पटाखे का टाइप का भी क्रैकर्स वगैरह दिखाया जा रहा है यहाँ पे, बहुत सही है। तो ये आपको बारात का सीन है, पेंटिंग है, ठीक है, ओरिजिनल बिल्कुल पेंटिंग है। तो मैं ये कह रहा था स्टूडेंट्स कि जो नेम वगैरह है और नेम के साथ मैं ये बता रहा था कि कलर कंपोजिशन जो है वो मुश्किल होता है याद करना। तो वो फर्स्ट टाइम में अगर आप पहली बार पेंटिंग पढ़ रहे हो, वीडियो देख रहे हो, तो थोड़ा आपको मुश्किल लगेगा, लेकिन जैसे ही आप दोबारा फिर तीसरी बार रिवाइज कर लोगे तो आपको वो अंडरस्टूड हो जाता है। इसलिए मैं बराबर को बोलता हूँ कि जैसे ही वीडियोस आ रहे हैं आप सबको देख लो, पाँच मिनट का टाइम लगे देख लो, जो भी आप काम कर रहे हो थोड़ा फ्री होके वीडियो जिस दिन मैं डाल रहा हूँ उस दिन देख लो। फिर जब एग्ज़ाम नज़दीक आएंगे तो आप देखोगे ना दोबारा से जब वीडियो को, तो और भी ज़्यादा क्लैरिटी से समझ में आएगा और वीडियो सुनने से, मेरी वॉइस सुनने से आपको जो समझ में आएगा वो बहुत ज़्यादा ग्रैस्प आप करोगे। एंड तब फिर आप नोट से जब रिवाइज करोगे तो फुल्ली फाइनल हो जाएगा, कोई दिक्कत भी नहीं होगा और ज़्यादा टाइम भी नहीं देना है। एक बार मेरी वीडियोस को अभी सुन लो, फिर एक बार एग्जाम टाइम में सुन लेना और बीच में नोट्स वगैरह लेके नोट्स भी ले लेना और नोट्स को रिवाइज कर लेना। डेट्स इट, सिंपल है। तो आई होप कि ये वीडियो जब पसंद आया होगा सभी को। थैंक्स वीडियो देखने के लिए। लाइक जरूर करें वीडियो को, फ्रेंड के साथ शेयर करें। आप लोग वीडियो शेयर नहीं कर रहे हैं शायद तभी व्यूज़ ही नहीं आ रहे हैं वीडियो पे, इसलिए प्लीज़ शेयर करें फ्रेंड के साथ, वीडियो लाइक करें और instagram पर मुझे फॉलो करें, वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं आप नोट्स के लिए। और जितने भी अगर कोई भी वीडियोस जो देख रहे हैं अभी इस टाइम, अगर वो पुराने वीडियो को नहीं देखे हैं मेरे पिछले वीडियोस को, राजस्थानी या फिर पहाड़ी या फिर और भी जो वीडियो है वो जाके ज़रूर देख ले। अभी मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and have a good day.